ओम श्री गानेशिया नमा दोस्तों ओम गड़पती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 25 जून सुक्रुवार आज के वरस्चिक रासी के देनिक रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और वेवसाई कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्कून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उभाई भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आप लोग उस रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्ग्राब करें और साथ में नोटिफिशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नए नए महत्कून वीडियो पहुँच सके तो चले दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आप की रासी वालों के लिए आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपका दिन बहतर रहेगा कार्य चितर में आपको अच्छी खासी सफलता मिलेगी जिया दोस्तो अपनी उर्जा से आप बहुत कुछ खासिल कर सकते हैं आपका confidence बड़ा हुआ रहेगा सीनियर्स आपके काम से खुश रहेंगे जिया दोस्तो आप कुछ नया काम करने की सोच सकते हैं जो आगे आपको धनलाब के अफसर देगा रुका हुआ फसा हुआ पैसा मिलने की संभावना है जिया दोस्तो अगर आप कोशिस करें तो आपको इस सोचे में कुछ जरूरी काम समय पर पूरे होंगे आपको इस भी फैसला लें काफी सोच समझ करी लें बोविश्य को और बहतर बनाने के लिए आज जरूरी कदम उठाएंगे आपकी सभी योजनाएं समय से पूरी होंगी जिया दोस्तो आरते की स्थी मजबूत होगी लेकिन महनत करनी पड़ेगी आपका पूरा द्यान अपने केरियर को आगे बढ़ाने पर ही रहेगा और आपको किसी जरूरत मंद की मद्द करके काफी खुशी महसूस होगी आपको अपने सभी कारियों में सफलता मिलेगी अगर कोई लाब कावसर मिले तो उसे अपने हाथों से ना जान दे और साथ ही बिजनेस और नीजी जीवन में अपने विरोधियों से सावधान रहें आपको नए लोगों से थोड़ा संबल कर रहना होगा जिया दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी नेगेटिव बातों के बारे में दोस्तो आज यात्रा से कष्ट हो सकता है वहान और मसीनरी से सावधान रहें आप जो भी कारी करें सोच समझ कर करें हो सके तो किसी वरिष्ट की सलावस्त लें बोलने से पहले थोड़ा सोच लें कहीं ये बात सामने वाले को बुरी ना लेगी आज जीवन साती से कोई अन्बन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर अब बात कर लेते हैं आपके विर्षाय और केरियर के बारे में आपका आर्तिक पक्ष पहली किया पक्षा और मजबूत होगा व्यापारी वर्व को अचानक से कोई बड़ा धनलाब हो सकता है आपका पूरा धिहान केरियर को आगे पढ़ाने में ही रहेगा कारिया चेतर में आपको अच्छी खासी सफलता मिल सकती है बविश्य को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम उठाएंगे अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुश्यों का माहल बना रहेगा आप परिवार वालों के साथ कहीं घुमने फिरने का भी पिलान बना सकते हैं परिवार के रिष्टों में इससे मजबूती आएगी माता पिता का आसिरवात प्राप्त होगा बहाई बेनों में आपके इसने और प्यार बढ़ा रहेगा घर परिवार में खुश्यों का माहल रहेगा आपको अपने ब्रोदियों से थोड़ा बचकर रहना होगा दोस्तों आपकी लवलाइब कैसी रहेगी जीवन साती के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भावोग हो सकते हैं विवाईत जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आप जीवन साती के साथ कई घूमने फिरने का प्लान भी बना सकते हैं जीवन साती को लाब का अवसर प्राप्त होगा आपकी किसी से मुलाकात आज दोस्ती में बदल सकती है दामपत जीवन काफी प्रेमपूर्ण बना रहेगा जीवन धोस्तव आपका स्वास्त कैसा रहेगा स्वास्संबंदी समझ्जाओं से दूर रहने के लिए आप रोजाना वयायम करें जिसे पैर और हातों में सूजन और दर्द की समझा से बचा जा सके ये समस्य हैं मौसम परिवर्दन से उत्मन हो सकती है आपके लिए बहतर होगा नियमित योग करें वियायाम करें प्रानायाम करें और पूर्ण रूप से स्वस्त रहें दोस्तो आज आप ये उपायावर्स से करें माता लक्षमी की तस्वीर लाल कपडे में रख कर और कलावे से बांद कर अपनी तिजोरी या पूजा इस्तान पर रख दें और पिरते दिन एक सो आठ बार इस मंतर का जाब करें ओम स्री लक्षमी नमा ओम स्री लक्षमी नमा ऐसा करने से आपकी अन्य कुछ समस्चा इस समाप्त हो जाएंगी आपको माता लक्षमी का असरवाद प्राप्त हो कमेंट में जे लक्षमी मावस से लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हो